महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन होने के बाद से भाजपा और Eknath Shinde गुट के शिवसेना के विधायकों की सरकार है और BMC चुनाव आने वाले हैं। लेकिन उन चुनाव के पहले Uddhav Thackeray और उनकी राजनीति को पूरी तरह ठिकाने लगाने के लिए भाजपा और Eknath Shinde गुट ने योजना बनानी शुरू कर दी है और इस योजना में सबसे अहम किरदार है महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना प्रमुख Raj Thackeray का। सूत्रों के अनुसार महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना और भारतीय जनता पार्टी के बीच चुनाव के लिए गठबंधन को लेकर चर्चाएं जारी हैं। हालांकि इसे लेकर दोनों दलों की तरफ से आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं कहा गया है, लेकिन लगातार हो रही हाई प्रोफाइल मुलाकात ऐसे संकेत दे रही है। हाल ही में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले मनसे प्रमुख Raj Thackeray से उनके आवास शिवतीर्थ पर मिले। इससे एक दिन पहले ही भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव Vonod Tawde ने भी राज से मुलाकात की थी, जबकि मनसे प्रमुख राज्य के उप मुख्यमंत्री Devendra Fadanvis से मिलने मालाबार स्थित आवास पर पहुंचे थे। कहा जा रहा है कि भाजपा का मानना है कि मुख्यमंत्री Eknath Shinde गुट और राज की पार्टी के साथ वो सेना के मराठी वोट बैंक को अपना बना सकते हैं। BMC चुनाव को लेकर फिलहाल दोनों दलों के बीच चर्चाएं शुरुआती दौर में हैं। Raj Thackeray में भाजपा को एक प्रखर वक्ता नजर आता है जो Uddhav Thackeray और संभाजी ब्रिगेड को आक्रामक होकर टक्कर दे सकता है। यह बात भाजपा नेता कई बार जाहिर भी कर चुके हैं। इसके अलावा वो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी और कांग्रेस को भी हराना जानते हैं। वहीं एक भाजपा नेता ने कहा है कि हो सकता है कि Raj Thackeray सीटें ना जीत सकें, लेकिन भाजपा के लिए उनकी रैलियां महाविकास अघाड़ी के खिलाफ माहौल तैयार करने में मदद करेंगी। उन्होंने यह भी बताया कि मनसे प्रमुख की 10 से 12 बड़ी रैलियां फायदेमंद साबित हो सकती हैं। वहीं एक मनसे पदाधिकारी का कहना है कि मनसे BMC चुनाव लड़ना चाहती है, लेकिन भाजपा और शिंदे गुट के साथ गठबंधन उचित होना चाहिए। पार्टी के एक अन्य नेता कहते हैं कि Raj Thackeray भाजपा के सामने सरेंडर नहीं करेंगे या उनकी शर्तों पर होगा। वहीं भाजपा रणनीतिकार का कहना है कि कुल 227 सीटों में से भाजपा मनसे को 25 से 30 सीट की पेशकश कर सकती है, क्योंकि उसे शिंदे गुट को भी जगह देनी है। हालांकि सूत्रों के अनुसार BJP BMC चुनाव में 30 से 35 सीटें देकर गठबंधन के लिए तैयार कर सकती है, क्योंकि शिंदे गुट को भी सीटें देनी है। BJP खुद के लिए 150 सीटें रखना चाहती है ताकि सबसे बड़े दल के तौर पर जीत कर मुंबई में अपना मेयर बना सके। गौरतलब है कि साल 2017 के BMC चुनाव में भाजपा के खाते में 82 सीटें आई थीं, जबकि यह आंकड़ा शिवसेना के मामले में 84 पर था। उस दौरान मनसे ने 7 सीटें जीती थीं। हालांकि 2 साल बाद हुए विधानसभा चुनाव में मनसे केवल एक ही सीट जीत सकी थी। ऐसे में राज्य की सियासत में एक बार फिर से पैर जमाने के लिए मनसे के सामने मौका हो सकता है। हालांकि अब इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि महाराष्ट्र की सियासत में Eknath Shinde के जरिए Uddhav Thackeray के हाथ से सत्ता छीनने के बाद BJP की नजर Raj Thackeray के जरिए BMC पर कब्जा जमाने की है। BJP इस बात को भी जानती है कि Raj Thackeray भले ही ना जीत सकें, लेकिन वो BJP के लिए संजीवनी साबित हो सकते हैं। Raj Thackeray की रैलियों महाविकास अघाड़ी के खिलाफ माहौल तैयार करने में मदद करेंगी। BMC पर Uddhav Thackeray की शिवसेना का 3.5 दशकों से एक छत्र राज कायम है। सूबे में कांग्रेस और एनसीपी की सरकार आती रही, लेकिन शिवसेना के हाथों से BMC को नहीं छीन सकी। ऐसे में बदले हुए सियासी माहौल में BJP की कोशिश Raj Thackeray की पार्टी मनसे से हाथ मिलाकर BMC से शिवसेना को बेदखल करने की है। बता दें कि BMC पूरे ग्रेटर मुंबई क्षेत्र का प्रभारी है और इसके विशाल बजट के कारण इसका बहुत प्रभाव है। 2019-20 का आंकड़ा 30,692 करोड़ रुपए का है, जो कि 2016-17 के 37,052 करोड़ रुपए के उच्च स्तर से काफी नीचे है। यह बजट कुछ छोटे राज्यों जैसे नागालैंड, मेघालय, सिक्किम और गोवा से भी काफी अधिक है।
बहरहाल महाराष्ट्र में एक और सियासी बदलाव आकार लेता साफ दिख रहा है और नुकसान उद्धव का ही नजर आ रहा है। Bureau report, news of India.